हाय एवरीवन, आज आप लोगों के लिए मैं बिल्कुल सिंपल सी dhaba style paneer ki sabji की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये सब्जी बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे हम जिस तरह ढाबा में रेस्टोरेंट में बनती है, बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे आसान और सिंपल तरीके से। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है। पैन में हम लेंगे, यहाँ पर मैंने प्याज के स्लाइसेस लिए थे, दो प्याज लिया था, उसके बड़े-बड़े टुकड़े करके काट लिए थे। और यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे, सात से आठ यहाँ पर काजू लेंगे और यहाँ पर कुछ लहसुन की कलियाँ लेंगे, दो से तीन हरी मिर्ची लेंगे। आप लोग यहाँ तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और दो टमाटर को मैंने मीडियम साइज में काट लिया था, उसे भी हम पैन में डाल देंगे। और आप लोग के घर में जो भी खड़े मसाले हैं, आप लोग यहाँ पर वो खड़े मसाले ले लीजिए, जीरा मत डालिए। खड़े मसाले लेने के बाद में यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इसे अच्छी तरीके से पकने के लिए। और गैस की आंच को यहाँ पर तेज़ करके ही पकाना है। और हल्का सा हम यहाँ पर वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे ताकि जो ये हमारा टमाटर और प्याज है बिल्कुल अच्छी तरीके से परफेक्ट पक जाना चाहिए। तो इसे हम कवर कर देंगे, सिर्फ चार से पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पर हाई करके रखा है।
और चार से पाँच मिनट होने के बाद में पैन का जितना भी हमने पानी डाला था सारा पानी अच्छे तरीके से पक चुका है। और जो हमने यहाँ पर प्याज और लहसुन अदरक जो भी डाला था यहाँ पर बहुत अच्छे से तरीके से ये पक चुका है। तो गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और एक प्लेट में इसे निकाल के हम ठंडा कर लेते हैं दो से तीन मिनट के लिए। और जैसे ही दो से तीन मिनट हो जाएगा इसके हमें बारीक पेस्ट बनाना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट बना के हम यहाँ पर रेडी कर लेंगे। तो इसे
जो हमने पकाने के टाइम पे तेज़पत्ता डाला था, तेज़पत्ता को निकाल दीजिए वरना बहुत अलग सा टेस्ट आएगा। तेज़पत्ता को पीसना नहीं है, तो इसे निकाल देंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और यहाँ पर पेस्ट बन के हमारा बिल्कुल रेडी हो गया। पेस्ट बिल्कुल परफेक्ट एकदम फाइन पेस्ट बना है। और एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, दो से तीन चम्मच ऑयल डालेंगे। आप लोग देख सकते हैं कितने कम तेल में हम यहाँ पर paneer बना के रेडी करेंगे। और जैसे ही तेल हल्का मीडियम पे फ्लेम पे गर्म हो जाएगा वैसे ही हम जीरा डाल देंगे। और जैसे ही जीरा अच्छे से पक जाएगा इसमें हम थोड़े से खड़े मसाला ऐड करेंगे, जैसे कि तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और एक लौंग ऐड करेंगे। ज़्यादा खड़े मसाले का यूज़ नहीं करना है क्योंकि हमने पेस्ट में भी खड़े मसाले डाले थे। खड़े मसाला जैसे ही पक जाएगा वन टेबल स्पून हम यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून हम यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्ची डालेंगे। और यहाँ पर हम डाल रहे हैं paneer का मसाला। टू टेबल स्पून हम यहाँ पर paneer का मसाला डाल रहे हैं और इसे भून लेंगे कम से कम एक सेकंड के लिए। जैसे ही मसाला भुन जाएगा जो हमने जो पेस्ट बना के रखा था उसे हम डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो करके रखेंगे। इसे दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल अच्छे से हम यहाँ पर भूनेंगे। और जैसे ही मसाला भुन जाएगा इसमें हम one table spoon taste according यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे। और नमक डालने के बाद में मसाला भुन चुका है काफ़ी अच्छे तरीके से दो से तीन मिनट तक के। इसमें हम ग्रेवी के हिसाब से हम इसमें पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा पानी अभी ऐड करेंगे, उसके बाद में हम ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी हम इसमें ऐड करते जाएंगे। जितना आप लोग को ग्रेवी चाहिए आप लोग अपने हिसाब से इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने जो paneer लिया था उसे मैंने फ्राई नहीं किया, यहाँ पर हमने कच्ची paneer लिया हुआ था।
और अगर आप लोग चाहें तो थोड़ा सा तेल में थोड़ा सा इसे फ्राई कर सकते हैं, पर हम यहाँ पर बिल्कुल ढाबा स्टाइल में paneer बना रहे हैं तो इसलिए हमने यहाँ पर कच्ची paneer लिया हुआ था। paneer को हम ग्रेवी में डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसे एक सेकंड तक भून लेंगे। अब थोड़ा सा पानी इसमें हम और ऐड करेंगे और इसे अच्छे तरीके से पकने देंगे। और जो दूध के ऊपर की जो मलाई रहती है इसे भी हम निकाल के ऊपर से डाल देंगे। अगर आप लोग चाहें तो इसमें क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से पकने देंगे। और दो से तीन मिनट होने के बाद में paneer यहाँ बहुत अच्छे तरीके से पक चुकी है। बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी आज की ये पनीर की सब्ज़ी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।